नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में active and passive voice से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट लिया है। इस प्रैक्टिस सेट में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है, Ashish Anurag makes a noise. तो इसमें आपको याद रखना है, मैं आपको केवल एक रूल बताऊंगा। जैसे ये लिखा है Active Voice, तो Active Voice में आपको याद रखना है जो ये ऑब्जेक्ट होता है, जब हम Passive Voice बनाएंगे, जब हम Passive Voice बनाएंगे तो इसमें जो ऑब्जेक्ट है उसको हम सब्जेक्ट लिखेंगे और प्लस अगर सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिया है, अगर सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिया है तो इसको किसमें बदलेंगे, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो ये आप याद रखें। और वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आएगी Passive Voice में, ये चीज़ आप याद रखें। और प्लस जो सब्जेक्ट होगा, ये जो Active Voice में जो सब्जेक्ट होगा उसको बाई बाई प्लस जो भी सब्जेक्ट होगा वो लिख देंगे, तो हमारा जो है Passive Voice तैयार हो जाएगा। तो इसमें जो लिखा है Ashish Anurag makes a noise, तो मैंने अभी आपको क्या बताया, तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है उसको हम सब्जेक्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे आ नॉइज, आ नॉइज प्लस जो ये सेंटेंस दिया है ये दिया है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो इसको बदलेंगे किसमें, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस की जो वर्ब होती है ये होती है इज एम आर। तो यहाँ पे आ नॉइज के साथ जो आएगा ये इज आएगा। तो हमारा ए ऑप्शन गलत हो गया और बी ऑप्शन भी गलत हो गया। तो हमें बस चेक करना है इज किस ऑप्शन में आ रहा है। तो आ नॉइज जो है सिंगुलर है, इस वजह से यहाँ पे इज आया है। और वर्ब की हमेशा आपको मैंने बताया थर्ड फॉर्म आएगी Passive Voice में। तो यहाँ पे मेक जो है, मेक का जो थर्ड फॉर्म होता है, मेक का थर्ड फॉर्म जो होता है ये होता है मेड, ना कि मेकिंग। तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, noise is made by Ashish Anurag. तो मैंने बाई प्लस आशीष अनुराग, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जो है चिल्ड्रन लाइक स्वीट्स। तो यहाँ पे जो है इसमें ऑब्जेक्ट जो है स्वीट्स है, तो यहाँ पे स्वीट्स से इसकी शुरुआत होगी। तो स्वीट्स किस किस ऑप्शन में दिया है, तो इसमें ए में दिया है और डी में दिया है और सी में दिया है। तो बी ऑप्शन हमारा तो पहले ही गलत हो गया है। ये जो टेंस है, इस सेंटेंस का जो Active Voice का जो टेंस है ये कौन सा है, तो ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट। प्रेजेंट इंडेफिनिट में जो वर्ब होती है ये एस या ई एस लगाते हैं अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है। तो सब्जेक्ट यहाँ प्लूरल है, इसलिए यहाँ पे जो है एस या ई एस नहीं आया है, इसलिए सेंटेंस जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में है।
तो प्रेजेंट इंडेफिनिट को किसमें बदलते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूस में। तो प्रेजेंट कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है इज एम आर, तो यहाँ पे स्वीट्स जो है ये प्लूरल है, तो इसके साथ जो है आर आएगा, ना कि इज आएगा, ना कि वर आएगा। तो इसका जो है केवल सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। स्वीट्स आर लाइक्ड, लाइक का थर्ड फॉर्म हमेशा आप Passive voice में लिखेंगे, वाई चिल्ड्रन, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, they are not picking the flowers. तो यहाँ पे जो है इसका सब्जेक्ट क्या है, द फ्लावर्स। तो यहाँ पे द फ्लावर्स से शुरुआत होगी इसकी, और ये जो टेंस दिया है ये दिया है प्रेजेंट कंटिन्यूस। प्रेजेंट कंटिन्यूस को आप किसमें बदलेंगे, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस को आप बदलेंगे किसमें, प्रेजेंट कंटिन्यूस तो रहेगा ही, और प्लस आप बीइंग जोड़ देंगे, प्लस आप बीइंग जोड़ देंगे। तो ये आप याद रखें, केवल इतना ऐड हो जाएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूस में अगर दिया है, जैसे इज एम आर आया है यहाँ पे Active voice में, तो आपको Passive voice जब बदलें तो उसमें बीइंग प्लस ऐड कर दें, और वर्ब की थर्ड फॉर्म तो हमेशा आपको लगानी ही है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा द फ्लावर्स इसकी शुरुआत होगी, तो द फ्लावर्स तीनों ऑप्शन में दिया है, तो हम डी ऑप्शन अभी चेक नहीं करेंगे। तो द फ्लावर्स, तो यहाँ पे जो दिया है वर्ब दिया है आर नॉट, और यहाँ पे जो है फ्लावर्स जो है प्लूरल है, तो यहाँ पे आर नॉट होगा, ना कि वर नॉट और ना कि इज नॉट. तो इसका जो है ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो the flowers are not being picked by them, तो यहाँ पे जो दे का जो है ऑब्जेक्टिव के साथ लिखेंगे तो बाई देम। तो यहाँ पे जो है मैंने आपको क्या बताया, आर नॉट बीइंग, केवल आपको बीइंग ऐड करना है जब आपको Active voice में जो सेंटेंस दिया है ये प्रेजेंट कंटिन्यूस, प्रेजेंट कंटिन्यूस का दिया है। तो अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, the students are watching the match. तो इसमें आपको जो है ये टेंस जो दिया है ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस का है, तो इसमें भी आपको बीइंग ऐड करना है केवल, और वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म तो लगानी ही है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा द मैच, द मैच हो जाएगा, the match is, is being watched the student. तो किस ऑप्शन में दिया है ये, तो द मैच, तो यहाँ पे जो है केवल ए केवल डी ऑप्शन में दिया है, the match is being watched by the students. तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे ऑप्शन जो है गलत हो जाएंगे क्योंकि द मैच के साथ जो है इज आएगा, ना कि आर, ना कि वर या वॉज। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, he has washed the plates. तो यहाँ पे जो है द प्लेट्स इसका सब्जेक्ट होगा, और जो टेंस दिया है ये दिया है प्रेजेंट परफेक्ट। तो प्रेजेंट परफेक्ट को किसमें बदलेंगे आप, तो प्रेजेंट परफेक्ट को आप बदलेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है ये होती है हैज बीन और हैव बीन। तो यहाँ पे जो दिया है हैज दिया है, तो द प्लेट्स के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे हैव आना चाहिए, ना कि हैड। तो यहाँ पे हैड तो आ ही नहीं सकता है, और द प्लेट जो है ये प्लूरल है, तो यहाँ पे जो है सिंगुलर वर्ब नहीं आ सकती है। तो यहाँ पे जो है हैव बीन आपको लगाना है। तो यहाँ पे जो है हमें दो ऑप्शन बस चेक करना है, तो the plates, the plates have been, तो हैव बीन यहाँ पे भी दिया है, और वर्ब की हमेशा आपको थर्ड फॉर्म लगानी है, ना कि I N G form. तो इसका जो है ये डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, Tendulkar has thrown the balls. तो यहाँ पे जो है द बॉल्स इसका सब्जेक्ट है, तो द बॉल्स से यहाँ से शुरुआत होगी। तो पहला ऑप्शन तो हमारा गलत हो गया है। तो हमें द बॉल्स से तीन सेंटेंस मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो है हैज बीन दिया है, यहाँ पे हैज दिया है, तो यहाँ पे द बॉल्स जो है ये प्लूरल है, तो यहाँ पे जो वर्ब आएगी ये भी प्लूरल आएगी, हेड तो यहाँ पे आ ही नहीं सकता है। और यहाँ पे आपको चेक करना है, और यहाँ पे द बॉल्स के अकॉर्डिंग हैज नहीं आ सकता है क्योंकि द बॉल्स जो है प्लूरल है, तो इसलिए यहाँ पे जो है have been वाला आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। The balls have been thrown by Tendulkar. तो ऑप्शन जो इसका बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, the mad dog bit the beggar. तो इसमें जो है सेंटेंस जो दिया है ये दिया है पास्ट इंडेफिनिट में। तो पास्ट इंडेफिनिट में जो वर्ब की जो वर्ब की कौन सी फॉर्म चलती है, तो वर्ब की हमेशा जो है सेकंड फॉर्म चलती है अगर सेंटेंस नेगेटिव नहीं है तो। अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो did plus verb की फर्स्ट फॉर्म, तो ये आप याद रखें। तो यहाँ पे जो सेंटेंस दिया है ये दिया है क्या, ये सेंटेंस जो है पास्ट इंडेफिनिट का है। पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस को आप किस में बदलेंगे, तो पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस को आप बदलेंगे पास्ट कंटिन्यूस में। तो पास्ट कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है ये होती है वॉज और वर। अगर आप सेंटेंस का सेंटेंस जो का सब्जेक्ट जो है ये अगर सिंगुलर है तो वॉज आएगा, अगर प्लूरल है तो वर आएगा। तो ये आप याद रखें। तो यहाँ पे द बेगर के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे शुरुआत करनी है सेंटेंस की Passive voice में। तो द बेगर के अकॉर्डिंग जो है ये वॉज आएगा ना कि वर। तो यहाँ पे दो ऑप्शन तो हमारे गलत हो गए हैं, तो केवल हमें अब दो ऑप्शन चेक करना है। तो द बेगर वॉज बीइंग, यहाँ पे बीइंग दिया है, तो यहाँ पे बीइंग नहीं आ सकता है। बीइंग क्यों नहीं आ सकता है, अगर सेंटेंस हमारा पास्ट कंटिन्यूस में होता तो बीइंग लगाना सही था, लेकिन सेंटेंस हमारा जो है प्रेजेंट जो है पास्ट इंडेफिनिट में है, पास्ट इंडेफिनिट में है सेंटेंस हमारा, इसलिए यहाँ पे बीइंग नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The beggar was bitten by the mad dog. तो यहाँ पे जो है बिट, बिट का जो थर्ड फॉर्म होता है, बिट का सेकंड फॉर्म बिटी ही रहता है और थर्ड फॉर्म जो है ये बिटिन हो जाता है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, the police did not catch the thief. तो यहाँ पे जो है द थीप से शुरुआत इसकी होगी, तो द थीप से है, तो तीनों ऑप्शन अभी हम चेक करेंगे। दो द थीप, तो यहाँ पे जो did not दिया है इसको किसमें बदलेंगे, तो इसको आप बदलेंगे वॉज not और वर नॉट में। तो यहाँ पे द थीप के अकॉर्डिंग जो है वॉज not इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे बीइंग तो आ ही नहीं सकता है क्योंकि ये सेंटेंस जो दिया है प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडेफिनिट में दिया है, पास्ट इंडेफिनिट में दिया है ये वाला सेंटेंस, तो इसको बदलेंगे आप पास्ट कंटिन्यूस में। तो पास्ट कंटिन्यूस में वॉज और वर चलता है, तो यहाँ पे वॉज और वर चेक करेंगे केवल। तो यहाँ पे जो है कैचिंग दिया है, तो कैचिंग तो नहीं हो सकता है क्योंकि मैंने आपको बताया है वर्ब की हमेशा आपको थर्ड फॉर्म लगानी है। तो यहाँ पे जो है थर्ड फॉर्म केवल बी ऑप्शन में दिया है, तो केवल द थीफ वॉज नॉट जो है कॉट बाय द पुलिस, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, the gardener was watering the plants. तो यहाँ पे द प्लांट्स इसकी शुरुआत होगी और सेंटेंस जो दिया है ये दिया है पास्ट कंटिन्यूस में। तो पास्ट कंटिन्यूस में जो दिया है active voice दिया है, इसको जब बदलेंगे तो ये आप बदलेंगे किसमें, पास्ट जो है कंटिन्यूस प्लस बीइंग। आप केवल इसमें बीइंग ऐड कर देंगे और जो है सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको जो है वॉज और वर लगानी है। तो यहाँ पे दो है द प्लांट्स से इसकी शुरुआत होगी। तो द प्लांट्स किस किस ऑप्शन, ऑप्शन में दिया है, तो सारे ऑप्शन में दिया है द प्लांट्स. तो द प्लांट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे वॉज नहीं आ सकता है, तो यहाँ पे जो आएगा ये वर आएगा। तो यहाँ पे हमारे दो ऑप्शन तो गलत हो गए हैं, बस हमें ये, ये बी ऑप्शन और डी ऑप्शन चेक करना है। तो यहाँ पे द प्लांट वर बीइंग और वर बीइंग तो यहाँ पे तो सही है, लेकिन यहाँ वाटरिंग नहीं आना चाहिए, यहाँ वाटर्ड होना चाहिए, क्योंकि वर्ब की हमेशा आपको थर्ड फॉर्म लगानी है। तो यहाँ पे जो है वाटर्ड इसका जो है डी ऑप्शन में करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ वाटरिंग नहीं आ सकता है, क्योंकि ब-, जब हमने आपको बताया है Passive voice में हमेशा आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। तो यहाँ पे वाटर्ड जो है वाटर का जो है third form watered by the gardener, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, the children were making a noise. तो यहाँ पे द अ नॉइज से इसकी शुरुआत होगी और सेंटेंस जो दिया है ये दिया है पास्ट कंटिन्यूस में, तो इसको आप बदलेंगे जब तो past continuous plus being add कर देंगे, बीइंग आप ऐड कर देंगे केवल, तो हमारा जो है सेंटेंस तैयार हो जाएगा। और वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म Passive voice में लगानी है, तो ये आप याद रखें। तो आ नॉइज से शुरुआत इसकी होनी है और प्लस आ नॉइज के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है वर नॉट नहीं आ सकता है, वर यहाँ पे नहीं आ सकता है, तो यहाँ पे जो है आपको वॉज बीइंग चेक करना है और प्लस जो है I N G form नहीं आ सकती है, तो ये भी इसका गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है केवल बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो मेड जो है ये मेक की जो है थर्ड फॉर्म है बाय द चिल्ड्रन। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, they had not done their homework. तो ये सेंटेंस जो दिया है active voice का, ये दिया है किसमें, ये दिया है पास्ट परफेक्ट में। तो पास्ट परफेक्ट को किसमें बदलेंगे आप, तो इसको बदलेंगे आप पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में। तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है ये होती है हैड बीन। तो हैड बीन आप कैसे लिखेंगे, अगर इसको हम नॉट फॉर्म में लिखना है, नॉट फॉर्म में, तो इसको लिखेंगे हैड नॉट प्लस बीन। तो यहाँ पे जो दिया है ये नॉट दिया था, इसलिए मैंने आपको हैड नॉट बीन आपको बताया है। अगर निगेटिव होगा तो हैड नॉट बीन लिखेंगे, अगर पॉजिटिव होगा तो हैड बीन लिखेंगे। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है निगेटिव है और प्लस इसकी शुरुआत जो है ये किससे होगी, देयर होमवर्क। इसमें जो ऑब्जेक्ट दिया है देयर होमवर्क है, तो देयर होमवर्क से शुरुआत होगी इसकी, तीन ऑप्शन में दिया है। और प्लस आपको जो यहाँ पे हैड नॉट लिखा है तो इसको आप बदलना है किसमें, हैड नॉट बीन में। तो हैड नॉट बीन केवल एक ऑप्शन में दिया है और यहाँ दिया है, तो यहाँ पे जो डूइंग दिया है इसलिए ये गलत हो जाएगा। और ये इसमें तो ये हैड बीन नॉट दिया है तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। तो हमारा जो है केवल राइट ऑप्शन जो है केवल ए ऑप्शन इसका होगा और बाकी ये सारे जो है दोनों तीनों गलत हो जाएंगे। यहाँ पे आप यहाँ पे डन के बाद यहाँ पे जो देम दे लिखा है यहाँ पे आप बाई देम भी लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। अगर आपको नहीं दिया है ऑप्शन में तो बाई देम अगर नहीं आप लिखेंगे इस सेंटेंस में तब भी इसका जो मतलब है सही, मतलब इसका पूरा कंफर्म निकल रहा है। अगर आप बाई देम लिख भी देंगे तब भी सही है और नहीं लिखेंगे तब भी सही है। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है somebody had already warned him. तो यहाँ पे जो है हिम इसका जो है ऑब्जेक्ट है, इसको आप जब सब्जेक्ट में बनाएंगे तो इसका ही हो जाएगा। ये सेंटेंस जो दिया है ये पास्ट परफेक्ट में दिया है, तो इसको जब बदलेंगे आप तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में, तो इसमें हैड बीन चलता है, तो ये आपको याद रखना है। और प्लस यहाँ पे तो है, तो यहाँ पे हिम का जो ही हो जाएगा, तो ही किस ऑप्शन में दिया है तो तीनों ऑप्शन में दिया है। प्लस हेड जो हैड बीन आपको लिखना है ये भी आपको याद रखना है, हैड बीन आपको जरूर लिखना है। तो हैड बीन किस ऑप्शन में दिया है तो हैड ऑलरेडी बीन वार्निंग, तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे वर्ब की जो है I N G form आ रही है। तो यहाँ पे दिया है हैड बीन ऑलरेडी बॉन्ड या हैड ऑलरेडी बीन जो है वार्न, तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपको हैड बीन जो है यहाँ पे ऑलरेडी दिया है, तो ऑलरेडी के बाद जो है वर्ब आई है, तो इसीलिए यहाँ पे he had already been warned हो जाएगा। यहाँ पे बाई समबडी नहीं लिख सकते हैं आप, तो बाई समबडी आप लिखेंगे तब भी वही इसका मतलब निकलेगा, अगर आप नहीं लिखेंगे तब भी सही हो जाएगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको जो ऑलरेडी है ये आपको हैड प्लस बीन के बीच में लगाना है, तो ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, the postman will deliver the letters. तो इसमें आपको याद रखना है ये सेंटेंस जो दिया है ये दिया है फ्यूचर इंडेफिनिट में, और फ्यूचर इंडेफिनिट को आप किस में बदलेंगे तो फ्यूचर कंटिन्यूस में। तो फ्यूचर कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है ये क्या होती है तो ये होती है will be और शैल बी। अगर आपको Active Voice में विल दिया है तो आपको will be लिखना है Passive Voice में, अगर Active Voice में शैल दिया है तो आपको Passive Voice में शैल भी लिखना है। तो यहाँ पे जो करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा ये सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे क्योंकि इसमें will have दिया है, इसमें will have been दिया है और इसमें लास्ट में केवल will be दिया है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The letters will be delivered by the postman. आपको याद रखना है अगर Active Voice में विल दिया है तो आपको Passive Voice में भी विल लिखना है, अगर यहाँ पे शेल दिया होता तो आपको शेल लिखना था। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, people will remember Mother Teresa. तो इसमें आपको याद रखना है इसमें जो ऑब्जेक्ट दिया है मदर टेरेसा, तो मदर टेरेसा से इसकी शुरुआत होगी। तो मदर टेरेसा यहाँ पे विल दिया है तो will be remembered इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और why the people, why people आप लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि सेंटेंस का ऑलरेडी जो है मतलब निकल रहा है बाई पीपल का। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे जो है रिमेंबर्ड होना चाहिए था, ना कि रिमेंबर। तो यहाँ पे जो है ये दोनों तो गलत ही हो जाएंगे। यहाँ पे will be remember दिया है, ना कि रिमेंबर्ड होना चाहिए था। तो यहाँ पे वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आपको लगानी है Passive Voice में, ये आपको याद रखना है।
अगला जो क्वेश्चन है question number 15, the police will have caught the terrorist. ये जो active voice का सेंटेंस जो दिया है ये दिया है फ्यूचर परफेक्ट में। तो फ्यूचर परफेक्ट को किसमें बदलते हैं, तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस में। तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस की जो वर्ब होती है will have been और शैल हैव बीन। तो will have been और शैल हैव बीन आपको चेक करना है और इसकी शुरुआत जो है द टेररिस्ट से होगी, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है active voice का। तो जब Passive voice में बदलेंगे तो इसको हम सब्जेक्ट बनाएंगे, तो ये हमारा ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे द टेररिस्ट जो है दो ऑप्शन हमें चेक करना है। तो will have been केवल एक ऑप्शन में दिया है, तो इसका जो है ए ऑप्शन गलत हो जाएगा, इसका जो है केवल बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 16, I must help the poor. ये सेंटेंस जो है यहाँ पे जो दिया है मस्ट, ये है मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। तो यहाँ पे इसको जब बदलेंगे तो मस्ट बी में इसको आप बदल देंगे, लेकिन यहाँ पे इस, इसकी शुरुआत जो है the poor से होगी। The poor इसमें जो है ऑब्जेक्ट है, तो इसको जब आप सब्जेक्ट बनाएंगे the poor must be helped by me, तो यहाँ पे किस ऑप्शन में दिया है, तो the poor must be helped by me. तो आपको हमेशा याद रखना है मस्ट जैसे दिया है, मस्ट दिया है, कैन दिया है, कुड दिया है, तो आपको could be और can be में आपको बदलनी है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो मस्ट दिया है ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, तो यहाँ पे इसको आप बदलेंगे जो है मस्ट बी में, और प्लस वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आपको लगानी है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 जो है ही कैन स्पीक इंग्लिश। तो ही कैन स्पीक इंग्लिश, तो यहाँ पे जो है इंग्लिश इसका ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे जो है इसको सब्जेक्ट जब आप बनाएंगे तो ये तो हमारा गलत हो गया है और ये भी हमारा गलत हो गया है। तो हमें बस चेक करना है बी ऑप्शन और सी ऑप्शन। तो यहाँ पे जो कैन दिया है तो इसको कैन बी में आप बदलेंगे, ना कि can being में। तो इसका जो है केवल बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। English can be spoken by me him, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, nobody could kill the criminal. तो यहाँ पे जो है नोबडी से इसकी शुरुआत हो रही है, मतलब सेंटेंस निगेटिव है, तो आपको जो है वर्ब है वो भी आपको निगेटिव लगानी है। तो यहाँ पे द क्रिमिनल से इसकी शुरुआत होगी, तो द क्रिमिनल यहाँ पे निगेटिव सेंटेंस होना चाहिए। तो हमारा जो है दो ऑप्शन तो हमारा ये गलत होगा क्योंकि यहाँ पे नॉट नहीं आया है। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये सी ऑप्शन हो जाएगा, the criminal could not be killed. तो यहाँ पे आपको कुड को हमने किस में बताया था बदलने को, could be में। तो यहाँ पे मस्ट को हमने किस में बदला था, मस्ट बी में, और कैन को किस में बदला, कैन बी में। तो कुड को भी आप बदलेंगे could be में। तो यहाँ पे जो नो बडी दिया है इसलिए यहाँ पे नॉट आया है, तो यहाँ पे बाई नो बडी तो नहीं, नहीं लिख सकते हैं। तो इसका जो है केवल जो है सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, और बाई नो बडी आप नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे सेंटेंस में हमने नोट लगा दिया है, तो यहाँ पे जो है इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 जो है everyone will do this homework. तो यहाँ पे दिस होमवर्क से इसकी शुरुआत होगी। दिस होमवर्क किस ऑप्शन में दिया है, तो दिस होमवर्क तीनों ऑप्शन में दिया है, प्लस बिल को आप किस में बदलेंगे तो will be में। तो will be किस ऑप्शन में दिया है, तो इसका जो है ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें विंग दिया है और प्लस जो है एवरी वन भी आना चाहिए। तो यहाँ पे जो है केवल इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है अगर यहाँ पे समबडी भी लिखा होता, अगर आपको बाई समबडी दिया है तो आप सही कर सकते हैं, अगर नहीं दिया है तो आप उसको सही कर सकते हैं। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, We must have respected our elders, तो यहाँ पे जो है मस्ट हैव दिया है, तो मस्ट हैव को आप किसमें बदलेंगे, तो मस्ट हैव को आप बदलेंगे must have, must have plus been में। तो मस्ट हैव बीन किसमें दिया है, तो मस्ट हैव बीन केवल एक ऑप्शन में दिया है जो कि बी है। तो our elders must have been respected, यहाँ पे अगर आप, आप बाई अस आपको लिखा मिल जाता था अगर, तो आप उसको भी सही कर सकते हैं, अगर नहीं दिया है तब भी आप इसको सही कर सकते हैं। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 जो दिया है, he will have solved the sums, तो यहाँ पे जो है the sums से इसकी शुरुआत होगी, प्लस विल हैव बीन होना चाहिए। तो विल हैव बीन किस ऑप्शन में दिया है, तो केवल विल हैव बीन जो है इसमें भी दिया है और इसमें भी दिया है। तो यहाँ पे बाई हिम भी लिखा है, तो यहाँ पे बाई हिम नहीं लिखा है, तो आप प्राथमिकता जो है बाई हिम वाले को देंगे। अगर यहाँ पे नहीं होता ये बाई हिम तो आप इसको सही कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बाई हिम दिया है तो इसको आप सही करना ही पड़ेगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जो है, we ought to have loved our neighbours, तो यहाँ पे जो है यहाँ पे ऑट टू हैव दिया है, तो इसका जो बदलेगा जब ऑट टू हैव बीन में, तो ऑट टू हैव बीन किसमें दिया है, ought to have been, ought to have been, तो इसमें केवल ए ऑप्शन में दिया है। तो our neighbours ought to have been loved, तो इसका जो है केवल ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, I am to write a book, तो इसमें आपको याद रखना है आई के साथ यहाँ एम आया है, तो यहाँ पे अगर आ बुक के साथ आप लिखेंगे तो यहाँ पे इज लिखेंगे, क्योंकि आ बुक के साथ जो है ये सिंगुलर है तो इसके साथ इज आएगा, प्लस यहाँ पे टू दिया था तो यहाँ पे टू लिखेंगे और प्लस Passive voice में जब आप बदलेंगे तो इसको आप प्लस बी ऐड कर देंगे। अगर यहाँ पे कोई बुक्स होता, जैसे द बुक्स होता, तो यहाँ पे आप are to we लिखते, लेकिन यहाँ पे दिया है आ बुक तो यहाँ पे इज टू बी लिखेंगे। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पे क्या, a book is to be जो है रिटन बाई मी। तो इसका किस ऑप्शन में दिया है, तो a book is to be written by me, तो इसका जो है डी ऑप्शन केवल करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 जो है, there is no money to buy, तो इसमें आपको याद रखना है देयर इज नो मनी जैसे लिखा है तो आपको केवल कुछ चेंज नहीं करना है। देयर इज नो मनी तो वैसे के वैसे लिखना है, प्लस टू बी और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आपको लिख देना है। तो यहाँ पे किस ऑप्शन में दिया है, तो there is no money to be buying दिया है, तो ये तो मेरा गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे वर्ब की हमेशा आपको थर्ड फॉर्म लिखनी है, तो यहाँ पे थर्ड फॉर्म दिया है और प्लस बी भी दिया है, तो इसका जो है केवल बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है स्विच ऑन द लाइट, तो यहाँ पे स्विच ऑन द लाइट दिया है, तो मतलब यहाँ पे ऑर्डर दिया जा रहा है। जब Active voice के सेंटेंस में आपको ऑर्डर या कमांड मतलब आदेश या आज्ञा का भाव हो तो इसको इंपरेटिव सेंटेंस कहते हैं। और इंपरेटिव सेंटेंस में आपकी शुरुआत जो है लेट से होती है, लेट और प्लस जो है सब्जेक्ट प्लस बी और प्लस जो भी वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा आती है। तो इसमें जो है केवल इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, let the light be switched on. तो यहाँ पे आपको वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म लगानी है, तो यहाँ पे स्विच का थर्ड फॉर्म जो है ये थर्ड फॉर्म जो है स्विच्ड हो जाएगा और प्लस इसके साथ जो है ऑन फिक्स है तो इसलिए स्विच्ड ऑन आया है, और प्लस let the subject जो है द लाइट और बी स्विच्ड ऑन, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है inform the police of the crime. तो यहाँ पे जो है आज्ञा का बोध हो रहा है, मतलब कमांड का बोध हो रहा है, तो ये इंपरेटिव सेंटेंस है, इसीलिए यहाँ पे जो है लेट से इसकी शुरुआत होगी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन बी हो जाएगा, let the police be informed of the crime. तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27 जो है हेल्प द हेल्पलेस। तो यहाँ पे जो है जब इंपरेटिव सेंटेंस में एडवाइस की बात हो, मतलब सलाह की बात हो, तो यहाँ पे जो है हेल्प द हेल्पलेस, यहाँ पे सलाह की बात हो रही है, तो आपको हमेशा जो है जो जब Passive voice आप बदलेंगे तो आप सब्जेक्ट प्लस शुड बी और प्लस जो भी आपकी वर्ब होगी उसको थर्ड फॉर्म में आपको लिख देना है। तो यहाँ पे जो है इंपरेटिव सेंटेंस में जो है सलाह की बात हो रही है, मतलब एडवाइस की बात हो रही है। जब आपको ऑर्डर और कमांड की बात हो इंपरेटिव सेंटेंस में तो आपको जो है लेट से शुरुआत करनी है, और जब आपको एडवाइस की बात की जाए, मतलब सलाह की बात की जाए, तो आपको हमेशा शुड भी लगाना है। तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा ये ऑप्शन ए हो जाएगा। तो the helpless, the helpless should be जो है हेल्प्ड इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है एडवाइस की बात हो रही थी, तो यहाँ पे जो है एडवाइस की बात हो रही थी, इसलिए यहाँ पे शुड आया है। अगर यहाँ पे ऑर्डर या कमांड की बात होती तो आपको जो है लेट से सेंटेंस की शुरुआत करनी थी। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 जो है डोंट इंसल्ट द पुअर. तो यहाँ पे जो है डोंट इंसल्ट द पुअर, तो यहाँ पे भी वो एडवाइस मतलब इंपरेटिव सेंटेंस में एडवाइस मतलब, मतलब सलाह का बोध हो रहा है। तो यहाँ पे जो है ये भी इसकी शुरुआत होगी शुड से। तो यहाँ पे जो है इसका करेक्ट जो है ऑप्शन बी में दिया है the poor should not be insulted, तो ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है please give me a book. तो यहाँ पे जो है इंपरेटिव सेंटेंस में जब आपको प्लीज या काइंडली आपको मिल जाता है तो आपको सेंटेंस की शुरुआत जो है यू आर रिक्वेस्टेड से शुरुआत करनी है, क्योंकि उसमें रिक्वेस्ट मतलब उसमें जो है आपको रिक्वेस्ट की मतलब कि किसी को आप निवेदन कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है प्लीज़ आया है, यहाँ पे काइंडली आया है, तो आपको सेंटेंस की शुरुआत जो है यू आर रिक्वेस्टेड से करनी है। तो यहाँ पे जो है इसका करेक्ट जो है you are requested to give me a book. तो यहाँ पे आपको केवल जो है जो सेंटेंस आपको जैसा मिल जाता है प्लीज़ को आप हटा देंगे और गिव मी अ बुक, तो यहाँ पे टू के बाद गिव मी अ बुक, तो पूरा आपको वैसे के वैसे ही लिख देना है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो यहाँ पे जो दिया है काइंडली पोस्ट दिस लेटर, तो यहाँ पे काइंडली को आप हटा देंगे और केवल आपको यू आर रिक्वेस्टेड टू लिख देना है और बाकी हमारा जो है सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, you are requested to post this letter, ना कि पोस्टेड नहीं होगा, क्योंकि आपको जो है काइंडली और जो है प्लीज़ हटा देना है और केवल आपको जो है वैसे के वैसे पूरा लिख देना है। जब आपको इंपरेटिव सेंटेंस में प्लीज़ या काइंडली आपको देखने को मिलता है तो आपको केवल यू आर रिक्वेस्टेड टू की सेंटेंस की शुरुआत करनी है और प्लस जैसे Active voice में दिया है वैसे आपको Passive voice में लिख देना है। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।